ये कैल्सिम कार्बाइड है जो अपने प्योर फॉर में कलरलेस होता है बड़ इंपिरिटीज के प्रिजेंस में येलो ग्रीन और ब्राउन कलर का मिक्षर दिखे रहा है इसके स्ट्रक्शन प्रिजेंट कार्बाइड आयन में कार्बन के पास निगेटिव चार्ज होने की वज़े से ये वाटर से काफी तेजी से हाइडोजन अबस्ट्रेक्ट करके एसिटाइलीन गैस बना देता है विच इस हाइली इंफ्लेमेबल NCRD में इस इटालिन गैस का फॉर्मेशन हाइडोकार्बन चाप्टर में सेम इसी रियाक्शन से दिखाया गया है इस इटालिन गैस इतनी ज़्यादा इंफ्लेमेबल है कि लाइटर के एक क्लिक से ही आग लग जाती है मैंने बीकर में फ्लास को इनवर्टर डाल करके कोशिश की कि इस इटालिन गैस को कैच कर सकूँ और फिर इंफ्लेमेबल कर सकूँ बट यार मज़ा नहीं आया मेबी दाट C2H2 वस डिफ्यूजिंग बेरी रापड़ी वेल बेटर लग नेक्स टाइम बीकर के उपर आप साफ देख सकते हो कि कार्बन डिपोजिशन हो रहा है जिस C2H2 गैस को आप कमशन में जाते वे देख रहे हो उससे कार्बन ब्लैक का डिपोजिशन बीकर के इनर सर्फेस पर होते दिख रहा है नीचे ये प्यारा सा वाइट कलर जो आपको दिख रहा है सोलुशन में वे अक्चली कैल्शिम हाइड्रोकसाइड है जो प्रोड्यूस हो रहा है और धिमे धिमे नीचे बैठने की कोशिश में एक टर्बिडिटी का फॉर्मेशन कर रहा है ये ठीक एक दिम बाद का प्रेसिपिटेट है कैल्शिम हाइड्रोकसाइड बिलकुल नीचे बैठ चुका है और वाटर सेपरेट हो चुका है चुका है